नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 3 फरवरी 2021 और आज आपका पेपर हुआ है डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर के 2021 के पेपर में तृतीय प्रश्न पत्र विज्ञान का। इससे पहले जो दोनों पेपर हुए हैं, आरंभिक स्तर और शैक्षिक दोनों का ही हम सॉल्यूशन पेपर का करा चुके हैं। पिछला वाला पेपर सॉल्यूशन शैक्षिक प्रबंधन वाला साइड में आई बटन में आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे हमारा इस पेपर का सॉल्यूशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पेपर तो बहुत अच्छा आया था क्योंकि जो जो चीजें मैंने कराई थी एक एक चीज आपकी पेपर में पूछी गई है। मैंने क्या कहा था, तीन वीडियो अगर आप देख के जाएंगे, तीन वीडियो में जो पूरा कोर्स कराया था उसके बाहर से कुछ नहीं आएगा। देखिए सबसे पहला प्रश्न था कैलेमाइन का रासायनिक सूत्र। मैं आपको दिखाते भी चलता हूँ। ये देखिए जो मैंने आपको लिस्ट दिखाई थी धातु अयस्क की, जिंक का अयस्क क्या है, कैलेमाइन है, बगल में इतना बड़ा बड़ा सूत्र लिखा हुआ है Z N C O three, as it is वही पूछा गया है। देखिए यही आपका Z N C O three तीसरा ऑप्शन है, बिल्कुल जो है सही होगा। मैंने इतनी ज्यादा उस वीडियो में मेहनत की थी कि इसके बाहर से कभी कुछ पूछा ही ना जाए। आरबीसी की जीवन अवधि कम हो जाती है, तो चार ऑप्शन थे, एनीमिया, थैलेसीमिया, हीमोफीलिया, फाइलेरिया। चारों रोग के बारे में मैंने आपको बताया था। एनीमिया में खून की कमी होती है, थैलेसीमिया में जीवन अवधि आरबीसी की कम होती है, हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं जमता है, फाइलेरिया में पैर फूल जाता है। तो दूसरा वाला आपका ऑप्शन थैलेसीमिया सही हो जाएगा। मैं आपको दिखाता भी हूँ यहाँ पर थैलेसीमिया के बारे में, ये Fast Revision का स्क्रीनशॉट है आपका, देख भी सकते हैं आप। Balaji Study Adda, haemoglobin, thalassaemia के बारे में मैंने सारी चीजें बताई थी, वहां पर ये सारी चीजें मैंने बताई थी। आरबीसी की जीवन अवधि थैलेसीमिया रोग में आपकी हो जाती है, कमी यहाँ पूछा ना, कम हो जाती है। अगला प्रश्न पूछा गया था किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की क्या बढ़ती है। तो ये जो प्रश्न है मैंने इन तीन वीडियो में नहीं कराया था, पर इससे पहले जो मैंने एमसीक्यू कराए थे वहां पर ये सारी चीजें बताई थी आपको, और जो मैराथन कराई थी उसमें ये भी क्वेश्चन रखा था। तो मैं इसको एससीईआरटी पीडीएफ से आपको दिखाता हूँ। प्रश्न में कह रहा है ना कि बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की धन विद्युत प्रवृत्ति की बात करें तो ये आपकी एससीईआरटी पीडीएफ है। धन विद्युत धनात्मक गुण की बात कर लीजिए या धात्विक गुण की बात कर लीजिए तो दोनों में ही परमाणु क्रमांक की वृद्धि के साथ घटता है, परमाणु क्रमांक की वृद्धि के साथ घटता है। और यहाँ पर क्या लिखा है, बढ़ता है, तो पहला ऑप्शन कट जाएगा। और साथ में धात्विकता भी लिखा हुआ है, तो ये धात्विकता भी मैंने आपको दिखा दिया। धात्विक गुण ये भी साथ साथ घटता जाता है, तो ये भी आपका बढ़ने वाला कट जाएगा। बाएं से दाएं जाने का मतलब है परमाणु क्रमांक इसी क्रम में तो होते हैं, वही बाएं से दाएं लिखा है और यहाँ पर उसी चीज को ही लिखा है परमाणु क्रमांक की वृद्धि के साथ। फिर तीसरा ऑप्शन कह रहा है आयनिक त्रिज्या बढ़ती है, तो ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपका परमाणु त्रिज्या लिखा हुआ है, जिसके अंतर्गत आप देखेंगे तो ये भी बाएं से दाएं जाने पर जो परमाणु त्रिज्या उसका मान घटता जाता है और आयनिक त्रिज्या भी इसी के अनुसार घटती जाती है। परमाणु त्रिज्या जैसे जैसे घटेगी वैसे आयनिक त्रिज्या भी।
यहाँ पर लिखा हुआ है बढ़ती है, तो यहाँ पर तो कह रहा है सही, तो ये भी कट जाएगा क्योंकि अभी मैंने बताया आयनिक त्रिज्या के साथ साथ वो भी घटती जाती है। बचा आपका चौथा ऑप्शन जो कि कह रहा है तत्वों के ऑक्साइड की क्षारीय प्रवृत्ति घटती जाती है। इसको भी देख लेते हैं। ये देखिए लिखा है ऑक्साइडों के क्षारीय गुण, इसमें लिखा है आवर्त में ऑक्साइड जो है उनका क्षारीय गुण परमाणु क्रमांक के बढ़ने के साथ साथ घटता जाता है, और यही आपसे पूछा गया था, यानी आपका चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, तत्वों के ऑक्साइड की क्षारीय प्रवृत्ति घटती जाती है। अगला देखते हैं लैमार्कवाद का आधार। ये तो मैंने आपको एकदम रटा के भेजा था, मैं आपको दिखाता भी हूँ वो पेज, इसी पेज से सारी चीजें मैंने आपको बताई थी। लैमार्कवाद मैंने आपको बताया था, उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत इसी को कहते हैं। और प्रश्न में देखिए यही दे भी रखा है दूसरा ऑप्शन, उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत। तो एज इट इज वही चीज लिखी है। उम्मीद करता हूँ किसी ने भी गलत नहीं किया होगा। मैंने ये भी कहा जाता है पुस्तक भी बहुत पूछी जाती है, पर पुस्तक पूछी नहीं गई थी, यही आपका एज इट इज पूछ लिया गया, तो दूसरा वाला आपका सही होगा। और पांचवा और लास्ट था आपका कौन सा इसमें समीकरण सही है, तो ये आपका फॉर्मूला सेकंड वाला होता है, आई बराबर क्यू अपॉन टी, दूसरा वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। मैंने तो इस पर न्यूमेरिकल भी आपको कराए थे। चलिए देखते हैं हमारा अब अति लघु उत्तरीय प्रश्न। और वीडियो पसंद आए, इतनी सारी मैंने हेल्प की आप सभी का, तो वीडियो पर एक लाइक तो बनता ही है। सारी चीजें देखिए पेपर में आपकी पूछी गई, धुआंधार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न। छठा प्रश्न है आवर्त सारणी में जो दुर्लभ मृदा तत्व होते हैं जिन्हें लेंथेनाइट कहा है। अगर खाली दुर्लभ मृदा तत्व कहे होते तो आप भले कंफ्यूज हो जाते, पर यहाँ पर लेंथेसाइड लेंथेनाइट लिख दिया गया है तो आपको और आसान हो गया। इसके परमाणु क्रमांक लिखने थे मैंने, लेंथेनाइट और एक्टेनाइट दोनों ही चीजें आपको जो Fast Revision कराया था, जो मैराथन कराई थी कल, उसमें बताया था, और इसमें आवर्त सारणी में इन्हें रखा गया है, परमाणु क्रमांक पूछे गए थे। तो देखिए इस प्रश्न में एक तरीके से दो तरीके से यहाँ पर मतलब कहने का है दिए रखा है। लेंथेनाइट में अगर बात करें परमाणु क्रमांक कहाँ से कहाँ तक होता है, वो 57 से लेकर के आपका 71 तक जो है वो होता है, जिसमें जो 57 नंबर वाला होता है यही आपका लेंथेनाइट होता है, जिसको लेकर यहाँ लिखा गया है, और इसी लेंथेनाइट के कारण ही इसका नाम लेंथेनाइट पड़ा है। पर अगर एससीईआरटी में आपका जो ऑफिशियल कोर्स है वहां मैं आपको दिखाऊं तो इन्होंने क्या किया, लेंथेनाइट जो श्रेणी है उसके तत्व परमाणु क्रमांक में 58 से दर्शाया है, यानी कि जो 57 जो लेंथेनाइट दे रखा है उसको काउंट इन्होंने नहीं किया है। अब डिपेंड ये करता है कि ये 58 से 71 को सही मानते हैं या फिर जो एक्चुअल में होता है 57 से 71 इसको। हर जगह आपको किसी भी किताब में देख लीजिए 57 से 71 ही देखने को मिलता है, पर आपका जो एससीईआरटी कोर्स है उसमें इन्होंने लेंथेनाइट को काउंट नहीं किया है। अगर आप देखिए साइड में चित्र भी, तो ये लेंथेनाइट है और इसके बाद इन्होंने इसके बाद जो तत्व 58 आता है वहां से बनाकर दिया है, और ये मेंडलीव की संशोधित आवर्त सारणी है, ये आप देख भी सकते हैं।
देखते हैं, वैसे है तो दोनों ही सही, अगर डिपेंड करता है एग्जाम चेक करने वाले पर कि एग्जाम में जो चेक कर रहा है उसके तो पेपर में जो लिखा है वो वही चेक कर रहा है, वो इतना गुणा भाग तो नहीं लगाएगा। तो डिपेंड यही करता है कि वो एस सी ई आर टी के आधार पर चीजों को चेक करते हैं या तो फिर जो हर जगह सर्वमान्य है उसको। बाकी ये लिखा है आवर्त सारणी में इन्हें कहाँ रखा गया है, तो इन्हें अलग से एफ ब्लॉक में रखा गया है। एस पी डी एफ चार मैंने ब्लॉक बताए थे आपको, एस पी डी एफ, तो ये जो एफ ब्लॉक चौथा वाला था उसमें इन्हें रखा गया है। सातवां प्रश्न है, एड्स विषाणु के शरीर में संक्रमण होने से किस प्रकार की कोशिकाओं की कमी हो जाती है? तो वैसे तो ये प्रतिरक्षा प्रणाली जो आपकी है उस पर आक्रमण करता है। मैंने आपको ये चीज Fast Revision में जो तीन वीडियो कराए थे उसमें बताया भी था कि जो एड्स है वो आपका प्रतिरक्षा प्रणाली पर जो है वो, वो प्रहार करता है, जिसमें डब्ल्यू बी सी पर हमला उस पर होता है, यानी कि जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली वो कमजोर होती जाती है। और यही पूछा प्रश्न क्या गया है, प्रश्न में पूछा ये गया है कि ये किस कोशिका पर जो है हमला करता है, तो आप क्या कहेंगे, टी फोर कोशिका या लिम्फोसाइट कोशिका कह सकते हैं, क्योंकि टी कोशिकाओं को कहते हैं लिम्फोसाइट, तो उसमें टी थ्री टी फोर दोनों आ जाएगी, तो लिम्फोसाइट आप कह सकते हैं, ये सही होगा। अगला पूछा गया था सर्वाहारी जंतु किसे कहते हैं, तो ये भी सारी चीजें मैंने आपको बताई थी, सर्वाहारी शाकाहारी आपको याद है। यहाँ पर जो मैंने पारितंत्र की जहाँ बात की थी, उत्पादक उपभोक्ता घटक वहां पर बताया था, तो ये भी आप आसानी से लिख सकते थे विद एग्जाम्पल। रक्त जमने में फाइब्रिनोजन की क्या भूमिका होती है, ये भी मैंने आपको पूरा एक एक एग्जाम्पल सहित बताया था, मैं आपको दिखाता हूँ ये भी चीजें। ये था आपका जहां पर रुधिर कणिकाएं मैंने पढ़ाया था, ये देखिए लिखा हुआ है फाइब्रिन, आप चाहे थोड़ा सा और जूम करके आपको दिखा देते हैं। ये देखिए फाइब्रिन लिखा है, इसी के बारे में फाइब्रिनोजन में बताया था कि रुधिर प्लेटलेट्स में रक्त का थक्का किस प्रकार से जमता है, तो सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पर बताई थी। तो यहाँ पर आपका रक्त जमने में फाइब्रिनोजन की भूमिका भी आप लिख सकते थे। दसवां पूछा गया था अयस्क के सांद्रण की क्या आवश्यकता है या क्यों आवश्यकता है, और सांद्रण की दो विधियां पूछी गई थी। ये तो मैंने पूरा डिटेल में आपको एक एक चित्र सहित बताया था, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये था आपका अयस्क का सांद्रण, जिसमें ये आपका पिसे हुए अयस्क का सांद्रण सबसे पहला ही स्टेप होता है, जिसमें क्या किया जाता है, अयस्क से अशुद्धियों को अलग किया जाता है, और इसी को ही हम सांद्रण कहते हैं, अयस्क से अशुद्धियों को अलग करना। पहला प्रश्न का भाग था कि अयस्क के सांद्रण की क्यों आवश्यकता है, तो आप कहेंगे कि अयस्क से अशुद्धियों को अलग करने के लिए आवश्यक है। दूसरा भाग पूछा गया था सांद्रण की दो विधियां, तो मैंने तो आपको तीन विधियां बताई थी। ये देखिए एरो लगाकर गुरुत्वीय पृथक्करण विधि, चुंबकीय पृथक्करण विधि और फेन प्लवन विधि। ये जो सारे आप यहाँ पर हैंड रिटन नोट्स देख रहे हैं, इन्हीं नोट्स से ही मैंने आपको जो तीन वीडियो में पूरा कोर्स कराया था, इन्हीं में से सारी चीजें थी। ये सब चीजें मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, इससे आपके पहले वाले बैच के लिए, तो मैंने एज it is वही ना पढ़ाकर नया पढ़ाना था कुछ, तो इसलिए मैंने इस बार लिख लिख के बताई थी और एक्स्ट्रा ही चीजें बताई थी। तो देखिए ये भी मैंने गुरुत्वीय पृथक्करण विधि, चुंबकीय पृथक्करण विधि, फेन प्लवन विधि, कोई दो पूछे गए थे, आप इनमें से कोई लिख सकते थे। मैंने इन सबका चित्र भी अलग से बताया था कि वो भी अगर पूछ ले जाए तो भी आप कर ले जाए। ये भी हो गया विद्युत धारा की परिभाषा और मात्रक। विद्युत धारा की तो आप क्या कहेंगे, विद्युत आवेश के गति या प्रवाह में होने पर उसे विद्युत धारा कहते हैं। और आवेश इसका क्या होता है, तो आपका एसआई मात्रक इसका एम्पियर होता है।
इस पर तो मैंने आपको जो क्वेश्चन कराए थे वहां पर एम्पियर करके बताया भी तो था कि जब मान लिखा रहता है तो उसमें एम्पियर करके आप उसका जो मात्रक है वो लिखेंगे, क्योंकि छोटी छोटी चीजों से भी नंबर कट जाते हैं। अगला है लघु उत्तरीय प्रश्न, यहाँ से खाद्य जाल को समझाइए और खाद्य जाल का चित्र का वर्णन भी कीजिए, खाद्य जाल और साथ ही साथ खाद्य श्रृंखला में अंतर, तीनों चीजें मैंने आपको बताई थी। ये देखिए खाद्य श्रृंखला था आपका, जीवों की श्रृंखला जो भोजन के आधार पर एक दूसरे से संबंधित है रहती है। साथ में मैंने ये आपको एग्जाम्पल भी बताया था, शैवाल, लघु जंतु, छोटी मछली, बड़ी मछली वाला। खाद्य जाल भी बताया था कि विभिन्न खाद्य श्रृंखला एक जाल के रूप में रहती हैं, और दोनों में अंतर भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर संख्या निश्चित रहती है, इसमें अनिश्चित रह हो सकती है, और एक में डेफिनेशन लिख देंगे, एक में एग्जाम्पल लिख देंगे, और ये आपसे चित्र पूछा गया था, यही आपको बनाना था। लिखा है ना प्रश्न में, खाद्य जो जाल है उसका सचित्र वर्णन कीजिए, तो यही आपका जो है वो चित्र था। मैंने कहा था ये तो हर हाल में आपके दिमाग में बैठा होना चाहिए। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न पूछा गया था जैव विकास क्या है, जैव विकास के सिद्धांत। तो जैव विकास मैंने बताया था कि जैसे जैसे जीवन की या जीव जो है उनकी उत्पत्ति हो रही है उसी आधार पर अलग अलग लोगों ने सिद्धांत दिया, और उसके संदर्भ में जो सिद्धांत थे ये चारों ही मैंने एक साथ आपको बताए थे। सबसे पहले लैमार्कवाद, ये देखिए हेडिंग पढ़ी है जैव विकास के सिद्धांत, दूसरा डार्विनवाद, फिर नव डार्विनवाद, फिर उत्परिवर्तनवाद। तो ये सारी चीजें आपको मैंने एज इट इज बताई थी। उम्मीद करते हैं सभी ने अच्छे से अच्छे लिखा होगा। निस्तापन और भर्जन अगला प्रश्न पूछा गया था, जहां मैंने सभी पॉइंट बताए थे आपको, धातु का उसमें सांद्रण हो गया, भर्जन प्रगलन, वहां पर दोनों बताया था, उदाहरण भी दिया था मैंने। देखिए दिखाता हूं मैं कहाँ गया ये निस्तापन की बताया था मैंने कि वायु की अनुपस्थिति में होता है, गलनांक से कम ताप करके धातु ऑक्साइड में बदलने की क्रिया होती है। एग्जाम्पल भी मैंने बताया था कि PbCO3 को जब गर्म करते हैं तो PbO और CO2 में बदल जाता है। यूज कहाँ किया जाता है मैंने ये तक बताया था, मफल भट्टी और परावर्तनी भट्टी में। भर्जन की बात करें तो वायु की उपस्थिति में होता है, गलनांक से कम ताप पर। और इसमें भी अगर बात करें तो इसमें भी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, कॉपर सल्फाइड में जब O2 ऑक्सीजन आप मिलाते हैं तो गर्म करते हैं, कॉपर ऑक्साइड आपका हो जाता है और SO2 अलग हो जाता है। तो दोनों ही चीजें इसमें पूछी गई थी, उदाहरण भी पूछा गया था, तो उदाहरण भी आप जरूर लेकर आए होंगे। अगला है मेंडलीफ की आवर्त सारणी की सामान्य विशेषताएं। संशोधित आधुनिक आवर्त सारणी में कितने जो है वो वर्ग और कितने आवर्त हैं, ये तो मैंने अलग से पूरा हाईलाइट करके संशोधित भी बताई थी और जो नॉर्मल उससे पहले थी वो भी बताई थी। मैं आपको ये भी दिखाता हूँ, ये वाला आपका ये था स्क्रीनशॉट। देखिए मेंडलीफ की आवर्त सारणी मैंने बताया था जिसमें परमाणु भार के आधार पर व्यवस्थित किया गया तत्वों को, फिर पर, आधुनिक आवर्त में परमाणु क्रमांक के आधार पर। और ये प्रश्न आपका पूछा गया था कि समूह और वर्ग में कितने कितने होते हैं, तो पहले जो समूह या वर्ग है उसमें 9 होते थे और आवर्तों की संख्या 7 थी, पर जो संशोधित थी उसमें आप देखिए, थोड़ा और जूम में कर देता हूँ, संशोधित में 18 वर्ग है और 7 जो है वो आपके आवर्त है। और यही देखिए यहाँ पर भी पूछा गया है संशोधित आधुनिक आवर्त सारणी में कितने वर्ग और आवर्त हैं, तो आप कहेंगे कि आपके 18 वर्ग हैं और 7 आवर्त हैं। और डेफिनेशन जो पूछी गई थी विशेषताओं की, वो तो मैंने सब आपको बताई थी सारी चीजें, क्या इसके गुण हैं क्या दोष हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपके देखिए मेंडलीव की आधुनिक आवर्त सारणी के लाभ बताए थे, दोष बताए थे, तो सब आप ये सारी चीजें इसमें लिख सकते थे। अगला आया था आवेश के सुचालक और कुचालक से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देकर स्पष्ट आपको करना था। मैंने यहाँ पर चित्र नहीं बताया था, आवेश का चित्र अलग से पहले बताया, पर आवेश के सुचालक कुचालक इन सब का वर्णन मैंने किया था। ये आवेश का मात्रक मैंने बताया था, उसमें क्या क्या किसके बारे में होता है। यहाँ पर आवेश के पूरा कंसेप्ट भी क्लियर किया था, पर यहाँ पर पूछा प्रश्न में गया है, पहला भाग तो आप कर लेंगे सुचालक कुचालक वाला, पर जो उदाहरण देकर सचित्र स्पष्ट कीजिए, ये आप जैसे चीजों को मैंने समझाया है ऐसे ऐसे बना देते तो उसका भी नंबर का फर्क आपको मिल जाता। ये आपका हो गया। फिर प्राथमिक उपचार से आपका क्या अभिप्राय है, ये भी मैंने सबसे आखिरी में बताया था आपको, ये भी मैं दिखाता हूँ। सबसे लास्ट में मैंने फर्स्ट एड बताया था कि पिछले प्रीवियस ईयर में आया था, मैंने कहा था कि फर्स्ट एड भी आपका थोड़ी बहुत चीज़ें आपको पता होना चाहिए, पूछ ली जाती हैं। प्राथमिक उपचार मतलब जो कोई रोगी है, किसी के चोट लगी है, तो जो सबसे पहले सीमित उपचार किया जाता है एक अप्रशिक्षित व्यक्ति के द्वारा, उसे आप कहते हैं प्राथमिक चिकित्सा, फर्स्ट एड इंग्लिश में कहते हैं। और ये भी लिखा था कौन कौन से आवश्यक उपकरण और औषधियाँ होनी चाहिए, तो आप वो लिख सकते हैं, जैसे वो टेम्परेचर नापने वाला और इसी प्रकार से सारी चीजें। और लास्ट प्रश्न था इस वीडियो का, चुंबकीय बल रेखा किसे कहते हैं, किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय बल रेखाओं को दर्शाइए। ये प्रश्न मैंने तब कराया था जब धारावाही परिनालिका मैंने कराया था, वहां पर चीजों को मैंने समझाया था कि धारावाही परिनालिका जब इस प्रकार से आप लटकाते हैं तो एक जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, इसी चुंबकीय क्षेत्र को इन्होंने धारावाही परिनालिका को लेकर के ना पूछ कर ये कह दिया कि किसी छड़ चुंबक के चारों ओर, तो आप कुछ ना करिए, इसी छड़, इसको छड़ एक मान लीजिए, धारावाही परिनालिका ना कीजिए, इसी को छड़ मान के इसके जो चारों ओर इस टाइप से चुंबकीय रेखाएं बनती हैं, जो चीज मैंने अलग से बताई थी आपको, वही यहाँ पर दर्शाने को कही गई थी। लिखा है ना कि चुंबकीय बल रेखाओं को दर्शाइए, तो चुंबकीय बल रेखा तो आप लिख लेंगे और दर्शाने के लिए आपको वो दर्शाना होगा। तो यही था हमारा पूरा पेपर। उम्मीद करते हैं आपका पेपर बहुत अच्छा गया होगा। कैसा क्या पेपर गया वीडियो के मेन कमेंट में अवश्य बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और जो कल आपका पेपर है इंग्लिश वगैरह का, उसका भी मैराथन वगैरह मॉडल पेपर आपका रह गया, वो भी हम एक साथ करा देंगे, आज ही कराएंगे। जैसे हम पेपर ये जो आपके हो रहे हैं इनका सॉल्यूशन कराएंगे, उसके करा लेंगे, उसके बाद कराएंगे। टेलीग्राम चैनल से ना जुड़े हो तो जरूर ऐड हो जाइएगा। मैं टेलीग्राम चैनल पर आपको टाइमिंग वगैरह भेज देता हूँ, लिंक भेज देता हूँ कि इतने इतने बजे से क्लासेस जो है आपकी होगी। तो मिलते हैं फिर चलिए अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.